चौदह अक्टूबर 1956 को भारतीय संविधान के निर्माता परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर जी ने नागपुर के दीक्षाभूमि पर भारत के लाखों लोगों को बौद्ध धम्मा की दीक्षा दी। तब से तब से लेकर आज तक के एक ऐतिहासिक बौद्ध स्थल करके दीक्षाभूमि को मान्यता मिली है। वहाँ एक बड़ा महास्तूप है, एक बोधि वृक्ष है। पिछले कुछ दिन पहले महाराष्ट्र की सरकार ने वहाँ पर निधि देकर 200 करोड़ रुपया अंडरग्राउंड पार्किंग बनाने के नाम पर वहाँ काम शुरू किया। बड़ी बड़ी सलाह के बाहर निकली मट्टी का बड़ा बड़ा किला खड़ा किया गया, जिसके वजह से लोग चिंतित हो गए कि इससे हमारे बोधि वृक्ष को कहीं तकलीफ ना पहुँचे, इससे हमारे महास्तूप को कोई तकलीफ ना पहुँचे, और अगर वैसे होगा तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। चिंता में आ गए लोग और किसी ने डिमांड नहीं किया था। हर साल विजयादशमी को दीक्षाभूमि पे वो उस दिन को याद करके लोग आते हैं, वहाँ की मिट्टी को अपने माथे से लगाते हैं, पूछते हैं और अपना, अपनी संवेदना परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर जी के प्रति व्यक्त करते हैं। ऐसे ही उस पवित्र भूमि पर जो हमारे आस्था की भूमि है, जो हमारे प्रेरणा की भूमि है, इन्होंने जो अंडरग्राउंड पार्किंग किया उसका विरोध महाराष्ट्र के बौद्ध समाज ने, आम्बेडकरी समाज ने बड़े पैमाने पे किया। छात्र छात्राएं, युवा वर्ग, महिलाएं बड़े पैमाने पे वहाँ इकट्ठा हो गई और एक आंदोलन वहाँ तेजी से चला। आज उस आंदोलन में जिन लोगों ने वहाँ सहभाग लिया, पार्टिसिपेट किया, ऐसे लोगों पर पुलिसों ने केसेस लगाई है। जबकि 5 जून से यह आंदोलन चल रहा। 5 जून से चलने वाले आंदोलन को पुलिस को भनक तक नहीं हो, वहाँ के प्रशासन को उसकी जानकारी नहीं हो, ऐसा मैं मानता नहीं। इसमें गलती अगर किसी की है तो महाराष्ट्र की सरकार की है, पुलिस प्रशासन की है, जिला प्रशासन की है। अगर गुनाह अगर डालना है तो उन पर डालना चाहिए, क्योंकि वहाँ जो लोग पहुँचे थे भावनाओं से पहुँचे थे, चिंता से पहुँचे थे और उन्होंने अपने चिंता के और भावना को उग्र स्वरूप वहाँ पर उस दिन दिखा। इसका मतलब यह नहीं होता है कि जो छात्र है, पढ़ने वाले विद्यार्थी है, जो युवा वर्ग है, जो बेरोजगार है, जो रोजगार को जाने वाला है, वो गुनहगार है। वो कोई चोर नहीं है, वो कोई डकैत नहीं है। उन्होंने कई किसी पे हल्ला किया नहीं है या किसी की इज्जत नहीं लूटी है। तो उन्होंने अपनी भावनाएं वहाँ व्यक्त की कि सौ दिन बचे खाली, सौ दिन विजयादशमी को, और सौ दिन के पश्चात वहाँ लाखों लोग आएंगे। अगर इतना बड़ा खड्डा वहाँ पे रहा और उस गड्ढे में कोई गिर गया, मट्टी चारों तरफ अगर रह गई, तो किस प्रकार से हमारे लोग आएंगे वहाँ पर और उस पवित्र भूमि की दर्शन लेंगे। यही उनका उसके पीछे का एकमात्र उद्देश्य था। महाराष्ट्र सरकार इसमें पूरी तरह से फेल हो गई है। उन्होंने जिन लोगों पे गुनाह डाला हुआ है वो गुनाह वो वापस ले, यह मांग मैंने विधानसभा में रखा और मैं उसके पीछे लगा हूँ कि निश्चित रूप से हमारे युवा जो भी भीम सैनिक है, जो जय भीम के कार्यकर्ता है, ऐसे लोगों को किसी भी हालत हालत में किसी भी गुनहगारी में नहीं डालना चाहिए, तो उन्हें उनके गुने सरकार ने वापस लेना चाहिए, यह मेरी मांग है।